राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और ये चाय है, चाय अभी हमारी गर्म है, हम आप लोगों को इसलिए दिखा रहे हैं कि, कि ठंडी चाय बिल्कुल भी नहीं पीनी चाहिए। चाय जो होती है ठंडी होने के बाद में समझ लो ये जहर के समान काम करती है, जहर हो जाता है, पॉइजन हो जाता है। जैसे चाय भले भले ठंडी पी लो, लेकिन इसको खौलाना नहीं है दोबारा। जैसे एक बार खौल गई उसके बाद में पहली बात तो चाय जो है निकोटीन होती है, इसको दूध और चाय की पत्ती डाल के ज़्यादा खौलाना नहीं चाहिए। लेकिन अगर जैसे चाय पीने की आदत ही है और चाय हम लोग सीख गए, पहले के ज़माने में शरबत, दही और राब और गुड़ ये सब चलता था, लेकिन चाय कभी नहीं चलती थी। लेकिन आजकल क्या है कि चाय जो है, चाय एक चलन हो गया है। अगर किसी के घर जाएंगे तो अगर उसने चाय के लिए नहीं पूछा तो यही कहते हैं हम लोग कि चाय, उसने तो चाय के लिए भी नहीं पूछा। तो चाय आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलन में है, लेकिन चाय अगर ठंडी हो गई है तो उस, उसको अगर पीना है तो ठंडा पी लो, और अगर आप पीना ही चाहते हैं तो उसको चाय को दूसरी बनाओ, उसको फेंक दो। चाय कभी भी ठंड गर्म करके नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि चाय गर्म ही पीते हैं लोग, तो उसको गर्म करना पड़ता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ये जहर है, इसको कभी भी नहीं। हाँ, एक बात और ध्यान रखना, चाय गर्म करके जैसे जिस जिसको गैस बनती है और नहीं बनती है उसको दोनों लोग ट्राई करके देखना। चाय को जैसे ठंडी हो गई, चाय को फिर दोबारा से खौला लिया और दोबारा से खौलाने के बाद में उसको चाय को पी के देखना, इतनी ज़्यादा भयानक गैस बनेगी, इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। पहले हम भी नहीं मानते थे, किसी ने बताया हमें तो हमने एक दो बार ट्राई किया और सच में ये बहुत ज़्यादा गैस बनाती है। ऐसे चाय पी लेते हैं, इतनी गैस नहीं बनाती है। जैसे जिसके गैस बनती भी है थोड़ा सा पहले पानी पी लो, जैसे चाय पीने से पहले थोड़ा सा पानी पी लो, लेकिन अगर गर्म करके चाय दोबारा पी और उसमें पानी भी पियोगे तो भी कुछ फ़ायदा नहीं करेगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा भयानक वो गैस बनाती है, ख़तरनाक वाली। तो इसीलिए हमने आप लोगों के साथ शेयर किया। और को, कोई भी कुछ भी अच्छा अगर पता है तो उस, वो शेयर करना बहुत ज़रूरी हो, शेयर करना चाहिए। आ, तो इसलिए हमने बताया कि ये चाय जो है कभी भी ठंडी करके, जैसे ठंडी हो जाए उसके बाद में गर्म करके कभी भी नहीं पीना, इससे बहुत ज़्यादा पॉइजन बनेगा और आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। पहली बात तो अगर आप चाय छोड़ सकते हैं तो चाय छोड़ ही दीजिए, दोबारा चाय उसको चाय को गर्म करना या कुछ भी ये सब होता ही नहीं। ऐसे तो पतंजलि वाली भी चाय आती है, लेकिन यही है कि आदत पड़ जाती है तो हम लोग को वो सब अच्छी नहीं लगती। ऐसे हम लोग ब्लैक टी बनाएंगे, लेमन टी बनाएंगे, ये सब चाय अच्छी होती हैं, लेकिन दूध वाली चाय जो है ये नुकसान करती है, लेकिन दूध वाली चाय ही चलती है, दूध वाली चाय ही सब लोग पीते हैं। लेकिन इतनी बात ज़रूर ध्यान रखना, इसको दोबारा गर्म नहीं करना है। दोबारा अगर गर्म की तो चाय जहर बन जाएगी, पॉइजन बन जाएगी। ये चाय हमारी अब बेकार हो गई, अब हम इसको यूज में नहीं लेंगे। ये सिर्फ दिखाने के लिए थोड़ी सी बचाई थी कि आप लोगों तक ये जानकारी जाए, क्योंकि कोई भी जानकारी अगर पता है तो दूसरे को बताना बहुत अच्छा है। और ये सबसे अच्छा यूट्यूब चैनल है, इस पे हम लोग शेयर कर सकते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें नहीं पता होती लेकिन दूसरे को पता होती हैं, तो वो बताते हैं, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इसलिए किसी के बताने से कभी-कभी बहुत अच्छा, बहुत अच्छी जानकारी मिल जाती है। और हमें भी यूट्यूब से कई ऐसी जानकारी मिली जो हमें बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और कुछ जानकारी हमारे पास भी होती हैं जिनको हम भूल गए हैं। जैसे पिछले पहले ये सब चीज़ें प्रयोग की जाती थी, मम्मी दादी नानी ये सब करती थी, तो ये सब चीज़ें हम भूल गए हैं, लेकिन फिर से याद दिलाना है। और ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा फ़ायदा करती हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना, और मिलेंगे दूसरे वीडियो के साथ। और आप लोग बताना, क्योंकि जानकारी हमें बहुत ज़्यादा है, आप लोग बताना कि किस भी टॉपिक पे वीडियो बनाएं, तो हम अच्छी अच्छी जानकारियाँ आप लोगों को देते रहेंगे। और ऐसे ही आप लोग हमारा साथ बनाए रखना, सहयोग करना और सपोर्ट करना। और मिल, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद, वंदे मातरम।